नमस्कार दोस्तों, मैं पीएस आपका स्वागत करता हूं हमारे channel PS ideas innovations and educational research में। तो एक बार फिर हम लेके आए हैं आपको एक भारत सरकार की एक ऐसी स्कीम जो आपको Maximum रिटर्न देगी, जिससे आप अपने बच्ची का भविष्य सुरक्षित कर सकते हैं और Maximum रिटर्न गेन कर सकते हैं। यहाँ तक कि प्रोविडेंट फंड से भी ज़्यादा रिटर्न आपको इसमें मिलेगा। और अगर आप इसमें फुल इन्वेस्टमेंट कर सकते, करते हैं तो आपको पचहत्तर लाख रुपए तक का रिटर्न मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। आज का वीडियो मैं आपको एक स्पेशल क्लॉक एनिमेशन के ज़रिए इंट्रोड्यूस करूंगा। तो देखते हैं क्या-क्या इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। हम जानेंगे कि स्कीम क्या है, इस स्कीम में एलिजिबिलिटी क्या है आपको पार्टिसिपेट करने के लिए, प्लस आप sukanya samriddhi yojana का अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आप इसमें मिनिमम कितना अमाउंट आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा और Maximum कितना अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिर हम जानेंगे कि इसकी मैच्योरिटी पीरियड क्या है और उसके बाद Interest Rates क्या होंगे इसमें। साथ ही दोस्तों हम जानेंगे कि इसके टैक्स बेनिफिट्स क्या हैं और अगर किसी भी कंडीशन में आपको अकाउंट क्लोज करना पड़ता है तो ये अकाउंट किस तरह से क्लोज किया जा सकता है। तो दोस्तों हम इन सारे पॉइंट्स के बारे में जानेंगे। स्कीम क्या है, स्कीम में एलिजिबिलिटी क्या है, अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं, मिनिमम अमाउंट क्या है, Maximum अमाउंट क्या है, मैच्योरिटी पीरियड क्या है, इसमें Interest Rates क्या मिलेंगे आपको और टैक्स बेनिफिट्स कितने कितने मिलेंगे और आप अकाउंट कैसे क्लोज करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। स्कीम यानी कि योजना क्या है। इस योजना का नाम है दोस्तों sukanya samriddhi yojana. इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत में लॉन्च किया था और ये स्कीम लॉन्च की, की गई थी Government of India की एक जॉइंट इनिशिएटिव है ministry of women and child welfare department का, plus ministry of health family welfare, यानी कि स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय plus ministry of human resource development, यानी कि जो कि अभी शिक्षा मंत्रालय बन गया है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। और ये स्कीम लॉन्च की गई थी as a part of Beti Bachao Beti Padhao campaign, यानी कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन का एक हिस्सा थी ये। अभी दोस्तों बात करते हैं इसमें एलिजिबिलिटी या पात्रता क्या है। अगर आपको अकाउंट खोलना है तो आप पात्र हैं या नहीं, ये कैसे पता चलेगा? तो ये गवर्नमेंट ने बच्चियों के फ्यूचर के लिए स्कीम ओपन की है। तो इसमें जन्म से लेके 10 वर्ष तक की उम्र की अगर आपकी बच्ची है, लड़की है, तो उसके नाम से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। 10 साल से ऊपर की अगर बच्ची है तो एलआईसी में इससे कंपेटिबल कुछ स्कीम्स हैं, लेकिन उनमें इतना ज़्यादा रिटर्न नहीं है, तो आप वो दूसरी स्कीम्स ले सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको जितने जल्दी शुरू करते हैं उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। और ये स्कीम सिर्फ निवासी भारतीय के लिए है। अगर बच्ची एनआरआई हो जाती है तो आपको अकाउंट क्लोज करना पड़ेगा। ये सिर्फ भारतीयों के लिए है। और हर बच्ची के नाम से एक ही खाता खोला जा सकता है और केवल दो लड़कियों के खाते खोले जा सकते हैं, यानी कि एक पेरेंट्स मैक्सिमम दो बच्चियों के नाम से ही सुकन्या समृद्धि खाते खोल सकते हैं। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है। अगर किसी की पहले से एक लड़की है और उसके बाद दो जुड़वा बच्चियां हो जाती हैं तो इसके ऊपर तो पेरेंट्स का कंट्रोल नहीं है, तो फिर जो दो जुड़वा बच्चियां होती हैं उनका भी अकाउंट ओपन हो सकता है, यानी कि मैक्सिमम तीन अकाउंट ओपन हो सकते हैं। और दूसरी कंडीशन ये है कि अगर पहली बार में ही तीन लड़कियां पैदा हो जाती हैं तो तीनों लड़कियों के नाम से भी ये खाते खोले जा सकते हैं। नेक्स्ट है अकाउंट ओपनिंग, खाता खोलना। आप किस तरीके से ये खाता और कहाँ का ये खाता खोल सकते हैं, तो देखते हैं। माता पिता या कानूनी अभिभावक कन्या के नाम से यह खाता खोल सकते हैं। यह खाता माता पिता के नाम से नहीं खुलता है, इसलिए माता पिता इसको कभी भी क्लोज नहीं कर सकते हैं बीच में। जब बच्ची मैच्योर हो जाती है तो बच्ची ही उस अकाउंट को ओपन करेगी। तो इसको किसी भी डाकखाने और निर्धारित सरकारी बैंकों में इस खाते को खोला जा सकता है, यानी कि किसी भी सरकारी बैंक में ये खाता खोला जा सकता है या फिर किसी भी डाकखाने में भी। लेकिन एक कंडीशन है कि एक लड़की के नाम से केवल एक खाता ही खोला जा सकता है। ऐसा नहीं है कि आप एक ही लड़की के नाम से दो खाते खोल लें। बस अमाउंट कम या ज़्यादा कर सकते हैं आप, उसकी एक लिमिट है।
लेकिन खाता एक ही खोलेंगे। नेक्स्ट है दस्तावेज या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड। तो दोस्तों इसमें तीन दस्तावेजों की आवश्यकता है। सबसे पहले तो बच्ची का जन्म प्रमाण पत्र, जो कि आपको हॉस्पिटल से मिलेगा या फिर आप अपने नगर निगम से बनवाएंगे, म्यूनिसिपैलिटी से बनवाएंगे। सेकंड है लड़की के माता-पिता का निवास प्रमाण पत्र, यानी कि ये प्रूफ होता है कि आप रेजिडेंट इंडियन हैं, यानी कि आप भारत के मूल निवासी हैं। तो इसके लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स में से कोई भी एक चीज़ चलेगी, या तो आपके पास पासपोर्ट हो, या फिर ड्राइविंग लाइसेंस हो, या बिजली या टेलीफोन का बिल हो पोस्टपेड वाला, फिर मतदाता पहचान पत्र हो आपका, या फिर राशन कार्ड हो, या फिर भारत सरकार के द्वारा कोई अन्य प्रमाण पत्र दिया गया हो, जो जॉब वगैरह करते हैं उनके लिए, जैसे भारत सरकार कोई भी प्रमाण पत्र सर्टिफिकेट जारी करके देती है तो वो भी चल जाएगा। इसमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट चलेगा। और तीसरा है पैन कार्ड या हाई स्कूल प्रमाण पत्र, यानी कि अगर आपके पास पैन कार्ड है तो वो भी चलेगा, या फिर हाई स्कूल का अगर सर्टिफिकेट है तो वो भी चलेगा। तो ये तीन डॉक्यूमेंट्स की इसमें ज़रूरत है अकाउंट ओपन करने के लिए। और इसमें एक बहुत ही अच्छी प्लस पॉइंट है कि ये खाता भारत में कहीं भी स्थानांतरित किया जा सकता है, यानी कि अगर आप जॉब करते हैं, अगर आपकी एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र या पोस्टिंग हो जाती है, तब भी आप उस अकाउंट को दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि एक शहर में जहां आप थे, आपके पास में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की शाखा थी, आपने उसमें खाता खोल रखा है, दूसरी जगह जहां आपका ट्रांसफ़र हुआ वहां पंजाब नेशनल बैंक की खाता है की ब्रांच है, या फिर कोई भी एक पोस्ट ऑफिस है आपके घर के पास में, तो आप बैंक टू बैंक या बैंक टू पोस्ट ऑफिस या पोस्ट ऑफिस टू बैंक भी आप इस अकाउंट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं मिनिमम मैक्सिमम अमाउंट, यानी कि रकम सीमा, आप कितने पैसे इसमें जमा कर सकते हैं। तो देखिए ये नया अपडेट है, ये 2020 से सरकार ने न्यूनतम सीमा पहले एक हज़ार रुपये थी, जिसको कम करके अभी ढाई सौ रुपये कर दिया है। कुछ लोग बीच में ड्रॉप कर देते थे स्कीम को, पैसा नहीं भर पाते थे, तो अभी सरकार ने इसमें एक लेटेस्ट एक नया फीचर दिया है कि आप न्यूनतम ढाई सौ रुपये साल भर में भर सकते हैं। मीन्स एक साल में आप न्यूनतम आपको ढाई सौ रुपये तो भरने ही पड़ेंगे। तो इतना तो कोई भी भर सकता है आराम से, कोई भी, चाहे वो मजदूर वर्ग हो या कोई भी दिहाड़ी करने वाला व्यक्ति हो, वो भी ढाई सौ रुपये भर सकता है। और अधिकतम सीमा जो आप मैक्सिमम इन्वेस्ट कर सकते हैं वो डेढ़ लाख रुपए प्रति वर्ष इन्वेस्ट आप कर सकते हैं। डेढ़ लाख रुपए से ऊपर आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते एक अकाउंट में।
न्यूनतम सीमा एक हज़ार रुपये से घटाकर ढाई सौ रुपये प्रति वर्ष कर दिया गया है। एक महीने में या एक वित्त वर्ष के दौरान रकम जमा करने की बारंबारता की कोई सीमा नहीं है, यानी कि इसमें आपको एक साल के अंदर ये पैसे जमा करने हैं। आप मान के चलिए डेढ़ लाख रुपए साल की जमा करना चाहते हैं तो आपको डेढ़ लाख रुपए पूरे साल के दौरान आप कभी भी जमा कर सकते हैं, कितनी भी फ्रिक्वेंसी पे। अगर आपको लगता है पाँच पाँच हज़ार आपको बीस बार जमा करना है तो आप पाँच पाँच हज़ार रुपये बीस बार जमा कीजिए तो आपके एक लाख रुपए हो गए, फिर पचास हज़ार एक साथ कर दीजिए। तो ये आपके ऊपर है कि आप वो पैसे कैसे जमा करते हैं। अगर आपको ढाई सौ रुपये जमा करना है तो आप पच्चीस बार में भी आप थोड़ा थोड़ा अमाउंट कर सकते हैं, अदरवाइज आप पचास पचास रुपये पाँच बार में भी जमा कर सकते हैं। तो इसकी कोई फ्रिक्वेंसी की कोई लिमिटेशन सरकार ने लिमिटेशन ख़त्म कर दी है अभी। अभी नेक्स्ट है मिनिमम अमाउंट एंड पेनाल्टी। अगर कोई व्यक्ति न्यूनतम आवश्यक निर्धारित राशि ढाई सौ रुपये को माता पिता या अभिभावक जमा नहीं करते हैं तो खाता सक्रिय नहीं माना जाएगा, यानी कि खाता निष्क्रिय हो जाएगा। फिर भी ये खाता क्लोज नहीं होगा, खाता बंद नहीं होगा, ये बस निष्क्रिय हो जाएगा। मतलब आपको न्यूनतम ढाई सौ रुपये जो साल के जमा करने हैं वो करने ही करने हैं, चाहे आपका एनुअली आप डेढ़ लाख रुपए कर रहे हो चाहे एक लाख रुपए। अगर आप इसको बीच में पैसे नहीं जमा कर पाते तब भी आप ढाई सौ रुपये कीजिए जमा, तो आपको कोई पेनाल्टी नहीं लगेगी। और अगर आप ढाई सौ रुपये भी जमा नहीं करते हैं प्रत्येक वर्ष, तो इस कंडीशन में खाते को पचास रुपये पेनाल्टी के साथ दोबारा चालू किया जा सकता है और न्यूनतम रकम भी जमा करनी होगी। जैसे उदाहरण के लिए मान के चलिए आपने चार साल आप ढाई सौ रुपये प्रति माह जमा कर रहे थे, लेकिन आपने बीच में इसको चार साल के लिए अकाउंट में कोई भी पैसे नहीं डाले, तो इस स्थिति में आपको पचास रुपये पेनाल्टी लगेगी और फिर आपको ढाई सौ ढाई सौ रुपये जो चार साल के पेंडिंग हो गए हैं आपके, वो आपको चार बार में यानी कि एक हज़ार रुपये भरना होगा और पचास रुपये पेनाल्टी भरनी होगी, तो आपका अकाउंट दोबारा से चालू हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम मैच्योरिटी टर्म यानी कि परिपक्वता अवधि। तो खाता खोलने की तारीख से 14 वर्ष तक रकम जमा की जाएगी। तो ये जो स्कीम है ये 14 वर्ष तक आपको इसमें इन्वेस्ट करना है, उसके बाद सात वर्ष तक जमाशुदा रकम पर ब्याज मिलता रहेगा। यानी कि आप 14 वर्ष तक तो आप ये पैसा जमा करेंगी जो अभी तक हमने डिस्कस किया। इसके बाद फिर आप सात वर्ष के लिए आप कोई भी पैसा जमा नहीं करेंगे, आप इस अकाउंट को ऐसे ही छोड़ देंगे, सरकार इसके ऊपर आपको ब्याज देती रहेगी। खाते की वैधानिकता उसके खोले जाने की तारीख से लेकर 21 वर्ष की है, यानी कि ये खाता आपका 21 वर्ष तक चलता है। 21 साल की बच्ची से कोई मतलब नहीं है, बच्ची की उम्र से इसका लेना देना नहीं है।
आप अगर बच्ची का जन्म होता है उस टाइम पे ही अकाउंट खोल देते हैं तो ये 21 वर्ष की जब आपकी बच्ची हो जाएगी उस समय ये खाता परिपक्व हो जाएगा। तो इसकी वैधानिकता 21 वर्ष की है। 21 वर्ष के बाद ये अपने आप ही अकाउंट मैच्योर हो जाता है। और अगर उसके बाद आप बंद नहीं करते हैं अकाउंट को तो आपको जितना भी सेविंग बैंक अकाउंट में पैसा मिलता है वही मिलेगा। जो इसमें इंटरेस्ट मिलता है वो इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, आपको नॉर्मल सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट मिलेगा। तो यदि परिपक्वता के बाद खाता बंद नहीं किया जाता है तो बैलेंस रकम पर ब्याज मिलता रहेगा, लेकिन ये ब्याज कितना मिलेगा इसके लिए सरकार बीच-बीच में निर्देश निकालती है कि कितना मिलेगा। मैच्योरिटी टर्म, परिपक्वता अवधि, 21 वर्ष की अवधि के पहले खाताधारी लड़की रकम निकाल सकती है बशर्ते कि उसकी आयु 18 वर्ष की हो। तो कुछ कंडीशंस हैं, किन कंडीशंस में 21 साल में तो के पहले आप पैसा निकाल सकते हैं, तो 21 साल में तो मैच्योर होगी आपकी पॉलिसी। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि बच्ची 18 वर्ष की हो गई है और अब उसको हायर एजुकेशन के लिए पैसे की ज़रूरत है, तो उस कंडीशन में दो कंडीशंस हैं जब आप पैसा निकाल सकते हैं, और वो पैसा 50% ही निकाल सकते हैं, आप पूरा 100% पैसा नहीं निकाल सकते। 100% पैसा 21 वर्ष की अवधि कंप्लीट होने के बाद ही निकलेगा। तो 50% रकम आप कब निकाल सकते हैं? एक कंडीशन तो है कि रकम उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए हो, और दूसरी कंडीशन है कि ये रकम विवाह संपन्न करने के लिए हो। तो ये दो कंडीशंस में ही आप पैसा निकाल सकते हैं, या तो उच्च शिक्षा के लिए या तो विवाह के लिए। और इसका प्रूफ आपको पूरा प्रूफ देना पड़ेगा कि इस पर्पज से हमें पैसा निकालना है। नेक्स्ट है, रकम निकालने के समय खाते में कम से कम 14 वर्ष या उससे अधिक की जमा मौजूद हो, यानी कि आपके अकाउंट में 14 वर्ष की रकम जमा होनी चाहिए, तभी माना जाएगा कि आपका अकाउंट कंटिन्यू हो रहा है, यानी कि ठीक तरीके से चल रहा है, तभी आप ये पैसा निकाल सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं ब्याज दर। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस पे सरकार बहुत ही अच्छा ब्याज देती है और ये हर तिमाही पे, जैसे कि मॉनेटरी पॉलिसी का रिव्यू होता है हर तीन महीने पे, तो हर तीन महीने पे भारत सरकार इसका ब्याज तय करती है कि कितना ब्याज दिया जाएगा। और ये जो ब्याज होता है, ये इंटरेस्ट होता है, ये हर एक साल के बाद कंपाउंड होता है, यानी कि पैसा तो आपके अमाउंट पे हर महीने मिलेगा, लेकिन ये कंपाउंड इंटरेस्ट बनेगा एक साल के बाद। एक साल तक ये इकट्ठा होता रहेगा, उसके बाद फिर जितना भी ब्याज मिला है वो आपके मूलधन में जुड़ जाएगा। फिर एक साल के बाद फिर पूरा का पूरा जो आपका कंपाउंड बन गया उसके ऊपर फिर ब्याज मिलेगा।
तो सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत खोले गए खाते पर वर्तमान में यानी 2020 में ब्याज दर को घटाकर 7.6 परसेंट कर दिया गया है। जब ये स्कीम शुरू की गई थी उस 2015 में, उस समय पे एक अप्रैल से लेके एक अप्रैल 2014 से लेके 31 मार्च 2015 तक इसमें जो भी इन्वेस्टमेंट किया गया उसमें 9.1 परसेंट का ब्याज मिला। उसके बाद फिर सरकार ने रिव्यू किया इसको और एक अप्रैल के बाद एक अप्रैल 2015 से लेके 31 मार्च 2016 तक 9.2 परसेंट ब्याज था। तो आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा ब्याज था। तो उस टाइम पे अगर किसी ने इन्वेस्ट किया, उस टाइम पे जो ब्याज दर थी 9.2, उसके हिसाब से अभी 80 लाख के आसपास रिटर्न मिलने वाला था। मतलब अगर ये रेट आपको मिलती है तो आपको अराउंड 80 लाख रुपी मिलेंगी अगर आप मैक्सिमम मतलब डेढ़ लाख रुपए जमा करते हैं। उसके बाद फिर आप देख सकते हैं कि 2016 में सरकार ने इसको कम इसको कम किया 8.6 परसेंट किया, फिर 2020 में इसको कम करके 7.6 परसेंट कर दिया गया है। फिर भी ये आपकी जो प्रोविडेंट फंड है उससे आधा परसेंट ज़्यादा है। प्रोविडेंट फंड पे अभी ईपीएफ या पीपीएफ पे अभी 7.1 परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, जबकि इस स्कीम में सरकार अभी भी 7.6 परसेंट इंटरेस्ट दे रही है। तो यहाँ पे इस टेबल में हमने शो कर रखा है कि इस स्कीम में कब कब कितना कितना इंटरेस्ट दिया गया। तो देख सकते हैं आप 2014-15 के दौरान 9.1 परसेंट और उस टाइम मिनिमम इन्वेस्टमेंट एक हज़ार रुपये था, जो मैंने अभी बताया आपको कि बाद में कम कर दिया गया। एट्टीन नाइनटीन के दौरान ये देख सकते हैं आप ढाई सौ रुपये कर दिया गया है मिनिमम इन्वेस्टमेंट को, लेकिन Maximum इन्वेस्टमेंट की सीमा सेम है। फोर्टीन फिफ्टीन जब से ये स्कीम आई है एक लाख पचास हज़ार ये Maximum limit, mini minimum limit पहले एक हज़ार रुपये थी। आप देख सकते हैं फोर्टीन फिफ्टीन में इंटरेस्ट था nine point one percent, fifteen sixteen में nine point two percent, sixteen seventeen में eight point six, sixteen seventeen में again eight point five, then seventeen eighteen में eight point four, then seventeen eighteen में अगेन आफ्टर फर्स्ट जुलाई 8.3 परसेंट कर दिया, फिर सेवनटीन एटीन में कंप्लीट ईयर में 8.1 परसेंट रहा। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये इंटरेस्ट रेट चेंज होता रहता है और अभी लेटेस्ट 2021 में 7.6 परसेंट इंटरेस्ट रेट्स मिल रहा है। अभी नेक्स्ट एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है कि इसमें आपको टैक्स बेनिफिट्स भी बहुत ही अच्छे मिलते हैं। इस तरीके से ये बहुत ही अच्छा इन्वेस्टमेंट बन जाता है। तो इसमें आपको सेक्शन 80C के तहत छूट मिलती है, यानी कि सेक्शन 80C जमा की जाने वाली रकम और परिपक्व रकम को आयकर अधिनियम की धारा 80C के तहत कर छूट प्राप्त है। यानी कि जो पैसा आप जमा कर रहे हैं हर साल, मान के चलिए आप डेढ़ लाख रुपए हर साल जमा कर रहे हैं, तो अगर आपका प्रोविडेंट फंड आप जमा नहीं कर रहे हैं या फिर आपने कोई एलआईसी भी नहीं ले रखी है, तब भी आपको पूरा डेढ़ लाख रुपए इनकम टैक्स से छूट मिलेगी। यानी कि 80C सेक्शन के तहत आपको डेढ़ लाख तक की मैक्सिमम छूट मिलती है। अभी आप जानते हैं कि 80C में और क्या क्या आता है, तो प्रोविडेंट फंड्स जो हैं ईपीएफ पीपीएफ वो 80C में आते हैं, प्लस आपका एल आई सीज वगैरह जो भी है वो आता है, प्लस लॉन्ग टर्म जो भी इन्वेस्टमेंट्स हैं वो आते हैं। तो इन सारों के तहत आप डेढ़ लाख रुपए तक का अमाउंट इनकम टैक्स से एग्जम्प्ट करवा सकते हैं। तो एक तो ये हो गया सालाना का कि सालाना आप डेढ़ लाख रुपए तक 80C के तहत इसमें कर छूट प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है कि जो परिपक्व होगी रकम, जो जैसे आपको पचहत्तर लाख रुपए बच्ची को मिलते हैं, उस पर कोई भी टैक्स नहीं मिलेगा, कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। ओके, मतलब पूरी की पूरी पचहत्तर लाख रुपए जो भी रकम है वो बच्ची को मिलेगी और वो टैक्स से एग्जम्प्टेड रहेगी। नेक्स्ट देखते हैं खाता बंद करना, अकाउंट क्लोजर। तो अकाउंट क्लोज करने के लिए कुछ कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन तो ये है कि अगर सब कुछ अच्छा रहता है तो 21 वर्ष की परिपक्वता अवधि पूरी होने पे आपका अकाउंट बंद करके आपको पूरा पैसा दे दिया जाएगा बच्ची को। दूसरी कंडीशंस है 21 वर्ष से पहले आप कब कब अकाउंट को क्लोज कर सकते हैं। तो सिर्फ दो ही कंडीशन है इसके लिए। पहली कंडीशन है 18 वर्ष की बच्ची हो गई हो तो वो 50% रकम निकाल सकती है, या तो विवाह के लिए या फिर उच्च शिक्षा के लिए। ये 18 वर्ष की आयु पूरी होना जरूरी है। 18 वर्ष के पहले किसी भी कंडीशन में पैसा नहीं निकलेगा। 18 वर्ष की बच्ची होने का मतलब ये है कि आपने बच्ची के जन्म के समय ही ये पॉलिसी कर दी है। अन्यथा अगर आपने 5 वर्ष की बच्ची के होने के बाद ये पॉलिसी की है तो फिर 21 वर्ष में आपको फिर 5 साल जोड़ने पड़ेंगे, यानी कि 26 साल में की बच्ची हो जाएगी तब आपकी पॉलिसी मैच्योर होगी। इसलिए आप जल्दी, अगर आपके पास समय है तो आप जल्दी से जल्दी इस पॉलिसी में इन्वेस्ट करें और इसको शुरू कर दें। तो अगर बच्ची 18 साल की हो गई है तो वो 50% रकम निकाल सकती है और दो ही कारणों से, एक तो उच्च शिक्षा का प्रूफ देना पड़ेगा हायर एजुकेशन के लिए या फिर शादी के लिए। ओके, नाउ अकाउंट क्लोज करना, तो भगवान ना करे ऐसी कोई स्थिति आए कि खाता किसी गंभीर परिस्थिति की वजह से बंद करना पड़े, तो खाता बंद करने के लिए भी अच्छा और बुरे दो रीजंस हैं। एक तो अच्छा रीजन ये है कि बच्ची एनआरआई बन जाती है। अगर बच्ची विदेश चली जाती है, वहाँ सेटल हो जाती है, वहाँ उसको जॉब मिल जाता है, वो एनआरआई बन जाती है, वो अब इंडिया की नागरिक नहीं है, भारत की नागरिक नहीं है, तो फिर आपको उस बच्ची के नाम से जो भी खाता खुला है वो बंद करना होगा, नहीं तो सरकार उसको डोरमेंट कंडीशन में रख देगी और उस पर कोई भी ब्याज नहीं दिया जाएगा। और परिपक्व होने से पहले खाता बंद करने की दूसरी शर्त यह है कि जब यह सुनिश्चित हो जाएगा कि अब जमाकर्ता के लिए खाते में रकम जमा करना संभव नहीं है और रकम जमा करने में मुश्किल हो रही है तो खाता बंद किया जा सकता है। तो इसकी एक कंडीशन ये होती है कि जमा करने वाले व्यक्ति की अगर आकस्मिक मृत्यु हो जाती है या वो दिवालिया घोषित हो जाता है तो उस कंडीशन में फिर वो अकाउंट बंद हो सकता है। बाकी खाता बंद करने की कोई तीसरी वजह नहीं हो सकती। तो क्लियर कट यहाँ पे लिखा हुआ है, खाता बंद करने की दो ही स्थितियां होंगी, या तो पैसे जमा करने वाले व्यक्ति दिवालिया या फिर मृत्यु हो जाती है उसकी, या फिर बच्ची जो है वो एनआरआई हो जाती है। तो ये दो कंडीशन में ही ये अकाउंट बंद किया जा सकता है, अन्यथा नहीं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है और इसमें एक अच्छा फीचर हमने डाला है क्लॉक एनिमेशन, तो अगर हमारे सब्सक्राइबर्स की संख्या 100 हो जाती है तो मैं आपको एक वीडियो बनाऊंगा कि क्लॉक एनिमेशन कैसे बनाना है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू एंड जय हिंद, बाय बाय।